नमस्कार, Lakhisarai live देख रहे हैं, मैं हूं संजीव कुमार। मोकामा मुंगेर में आयोजित NDA की बैठक के बाद अब ये सवाल खड़े हो रहे हैं कि लखीसराय विधानसभा में NDA की बैठक कब होगी लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं बीजेपी के जिलाध्यक्ष दीपक कुमार जी। दीपक जी, यहाँ भी तो होना चाहिए ना, मतलब NDA की संयुक्त बैठक, क्योंकि चुनाव है।
निश्चित रूप से यहाँ भी बैठक होना है। दो राउंड की हम लोग जिला अध्यक्ष लोग बैठ चुके हैं। चुनाव के सारे प्रारूप हम लोग तैयार कर चुके हैं। अब एक संयुक्त बैठक NDA के कार्यकर्ताओं का जो है जिला स्तर का होना है, जिसमें माननीय उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा जी और वर्तमान सांसद ललन बाबू, ये सब रहेंगे उपस्थिति में। इनके उपस्थिति में तेरह या चौदह तारीख को संभावित है ये बैठक आयोजित होगी और फिर हम लोग चुनाव कार्य में लग जाएंगे।
डेट फाइनल हो गया?
संभावित है, फाइनल आज हो जाएगा। जी जी।
किस रूप में इस लड़ाई को देख रहे हैं? एक तरफ विकास और एक तरफ बाहुबल।
एक तरफ तो विकास है और विकास के सामने में सारे धनबल, बाहुबल, क्षेत्रवाद, जातवाद सारे गौण हो जाएंगे। सिर्फ नरेंद्र मोदी का हवा है और नरेंद्र मोदी के लहर के सामने में किसी प्रकार का फार्मूला इस देश में नहीं चलने जा रहा है। आप देख रहे हैं बड़े बड़े विचार धराशायी हो गए हैं, बड़े बड़े दल धराशायी हो गए हैं। ये जो हमारे सामने में जो उम्मीदवार हैं, ये लालू प्रसाद जी प्रयोग कर रहे हैं कि किसी तरह से हम जातीय उन्माद पैदा करके हम राजनीति में अपने आप को टिका सके, बस उतना संघर्ष है उनका। जीत तो होना ही नहीं है, वो अपनी राजनीति में वजूद बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं।
मतलब जीत को लेकर आप लोग आश्वस्त हैं कि जीत तो कन्फर्म है मुंगेर में?
जीत कन्फर्म है। अस्वस्थ इस चीज़ के लिए हम संघर्ष कर रहे हैं कि जीत बड़ा कितना हम कर सकते हैं, इस चुनौती को हम स्वीकार रहे हैं। जीत तो मेरी है ही, लेकिन इसको मैं कितना बड़ा कर सकता हूं ताकि दो हज़ार उनतीस में हमारे सामने में कोई उम्मीदवार लड़ाई में आने से पहले एक सौ बार सोचे कि मैं NDA गठबंधन से लड़ने जा रहा हूं, मेरी स्थिति क्या हो सकती है, वो स्वयं मूल्यांकन करे। मेरी ताकत इतनी बड़ी हो गई है आज।
कह रहा है कि एक जातीय रंग देने की कोशिश की जा रही है।
जातीय रंग तो जो उम्मीदवार आए हैं वो जातीय रंग से ही पैदा हुए हैं। जेल ब्रेक कांड किए हैं, पुलिस की हत्या का आरोप है उनके ऊपर, राजो सिंह हत्याकांड में उनका नाम आया है, अनेकों नरसंहार में चार में उनका नाम आया हुआ है और स्वयं सत्रह अठारह साल जेल काट के आए हुए हैं, स्वतंत्रता सेनानी थे। किस कांड में वो जेल गए हैं वो न सफाई दें लोगों में। जब न्यायालय उनको दंडित किया है, सजा काटे हैं, तो अब वो अपराधी नहीं है तो फिर कौन अपराधी हो सकता है? वो तो घोषित अपराधी आदमी है, नरसंहार के आरोपी हैं। दो दो दिन गया क्यू लाइन बंद रहा है इनके आतंक के कारण, नरसंहार के कारण बंद रहा है। वैसे ये जंगल राज के पुरोधा हैं, प्रतीक हैं, इनको जनता कभी स्वीकार नहीं कर सकती है।
ऐसे में जो लालू जी पर आरोप लगते आया है जंगल राज का, तो ऐसे में तो ये सच साबित होता है ना, क्योंकि चाहते तो दूसरा कैंडिडेट भी यहाँ दे सकते थे।
वो हम तो कह रहे हैं जीतने के लिए अगर वो आते तो शायद इस चीज़ का मूल्यांकन लालू जी एकदम अच्छे तरीके से करते, मंजे हुए पॉलिटिशियन है वो। लेकिन वो मूल्यांकन कर लिए हैं कि ये सीट हमारा जीतना नहीं है, राजनीति में अपना वजूद बचाना है, उनको तो परिवार पोसना है। यदि उनमें हिम्मत है तो किसी जदवंशी समाज के लड़, काबिल लड़का को आगे बढ़ा के देखे, राजनीति कहाँ उनका चला जाता है। बेटा को सेट करना है, दो दो बेटी को टिकट दिया है, ये क्या राजनीति है भैया? और कोई यादव समाज में लड़की नहीं है, उसको आप आगे करके देखिए, तो वो तो संभव नहीं है इनसे। इनको तो परिवार सेट करना है, राजनीति से इनको कोई नहीं लेना देना है, न उस यादव समाज से लेना। सबसे ज्यादा यदि छल किया है यादव समाज के साथ तो वो श्रीमान लालू प्रसाद यादव जी किए हैं, क्योंकि यादव समाज में एक से एक प्रतिभावान युवक है, उसको तो कभी इन्होंने अवसर नहीं दिया। ये नौवां फेल नौवां पास लड़का जो मैट्रिक पास नहीं किया हो, उसको ये बेदम है बिहार के मुख्यमंत्री बनाने के लिए। दोनों बेटा इनका जो है फेल हो चुका है अपने करियर में, उसको स्थापित कर रहे हैं, बिहार के माथे पर डाल रहे हैं। ये क्या मजाक है बिहार के साथ?
तो अब क्षेत्र की जनता के पास आप जा रहे हैं तो क्या कुछ कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं कि वो आपके फेवर में वोट करें?
NDA के कार्यकाल में जो विकास हुए हैं माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 10 साल में, जो देश में एक नैरेटिव फैलाया जा रहा था कि देश में महंगाई है, बेरोजगारी है, अर्थव्यवस्था कोलैप्स कर गया है, मेडिकल सिस्टम जो है ध्वस्त हो गया है, इस तरह से एक वातावरण बनाने की कोशिश की गई, वो सारे वातावरण ध्वस्त हो गए। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो समर्थन मेरा कितना मिल रहा है कितना नहीं मिल रहा है, इसका परवाह किए बगैर ये राजनीति में आगे बढ़ते रहती है। आप देखते होंगे कि जब 370 की समाप्ति हो रही थी, NDA के घटक दल 370 के विरोध में खड़ा थे बहुतों लोग, लेकिन भाजपा उसका परवाह नहीं करी, क्योंकि वो घोषणा पत्र जो होता है हमारा वो संकल्प होता है, हम उस संकल्प को पूरा करने के लिए बाध्य थे। तो 370 भी हटा, 500 वर्ष तक जिस रामलला के गर्भगृह में नमाज पढ़े जा रहे थे उसमें रामलला आज विराजमान है, कल कृष्ण भी विराजमान होंगे अपने जगह पर। हम लोकतांत्रिक तरीके से संवैधानिक लड़ाई लड़ करके काशी को भी मुक्त कराएंगे। और इस देश में जितने मुगल कालीन चिन्ह हैं, अंग्रेज के प्रतीक चिन्ह हैं, वो सभी समाप्त किए जाएंगे। भारत भारतीयता के आधार पर खड़ा होगा, ये किसी अंग्रेज और मुगल के आधार पर नहीं खड़ा होगा। ये हमारा एकदम स्पष्ट संदेश है, इसी के आधार पर हम जनता के बीच जा रहे हैं।
चलिए, जिला महामंत्री हैं हमारे साथ, किस रूप में देख रहे हैं आप?
चुनाव तो मोदी जी के विकास पर हम लोग और मोदी जी को मोदी जी के विकास पर जनता पूरा अभी एक्टिव है वोट देने के लिए और बहुत अच्छी अच्छी मात्रा से चुनाव जीतेंगे और चुनाव का जो अंतर है उसको बड़ा करने के लिए हम लोग दो दिन के बाद लगने वाले हैं और सारे लोग लग चुके हैं और मोदी जी के लिए हम लोग एक पैर पर खड़े हैं।
तो जीत को लेकर जो है वो आश्वस्त है, कंफर्म है कि मुंगेर लोकसभा में जीत सुनिश्चित है, लेकिन जीत का जो अंतर है वो काफ़ी बड़ा करने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। देखते रहिए Lakhisarai live.